Dear Students, आज हम दुबारा Exercise 12.1 का Question No.5 हल करने का र्यास करेंगे. प्रसन है कि एक त्रिभुज की भुजाओं का अनुपात 12 अनुपात 17 अनुपात 25 है और उसका परिमाप 540 सेंटी मिटर है. इस त्रिभुज काक से तरफल ग्यात कीजिए. तो देखिए हमारे पास क्या दिया है कि मान लो त्रिभुज की भुजाओं कि अनुपात में दी है कि इसको मान लेंगे त्रिभुज की भुजाओं है. रेशों में है 12 एक्स 17 एक्स और 25 एक्स यह हमने क्या मान ली त्रिभुज की कोई भुजाओं है. हमारे पास क्या दिया है त्रिभुज का परिमाप त्रिभुज का परिमाप जो पैरिमेटर हमारे पास दिया है. पुदिया है हमारे पास पांसो चालीश सेंटीमीटर. दिस सेंपलाइस परिमाप हमें पता है कि त्रिभुज का परिमाप त्रिभुज की भुजाओं के माप के कुल माप के योग के बरावर होता है. यह बारा एक्स प्लस सत्रै एक्स प्लस 25 एक्स इपल तू 554 सेंटीमीटर और प्लस किया हमारे पास बन गया. 54 X is equal to 540 cm और X is equal to 540 upon 54 is equal to 10 cm यहां से हमरे पास बुजाओं का माप निकल जाएगा इसलिए त्री भुज की भुजाएं होंगी therefore the side of triangles R is equal to 12 x x that is 12 into x that is 10, 17 into 10 and 25 into 10 is equal to 120, 170 and 250. इसलिए क्योंकि तीनों बुजाओं का माप अलग अलग है इसलिए हमें हिरोन सुत्तर का यूज़ करेंगे और हिरोन सुत्तर के लिए मिटिये अर्द पर इमाप इसलिए त्रिभुज का अर्द परिमाप सेमी पेरिमेटर इसलिए को तो 540 अपान 2 इसलिए को तो 270 सेंटीमेटर और यह माप जो हमारे पास सारा यह सेंटीमेटर में है इसलिए त्रिभुज का किसे तरफल बराबर है अंडर रूट एस इंटो एस माइनस ए इंटो एस माइनस बी इंटो एस माइनस सी यहाँ पर हमने क्या किया यूजिंग हिरोन स्फार्मूला यूजिंग हिरोन स्फार्मूला तो इस इकल तो स्क्वेर रूट अफ एस सेमी परिमेटर अर्द परिमावा मारे पास कितना है इंटेमेरा शफंधे थ ह możli्कू और हमने है यूttot ऑन चार्द क्र तो एस्ट इंट सेटपन स्पेंटों into 270 minus C that is 250 सारे को परबर गमूल है is equal to हल कर दिया 270 270 में से 120 गए हमारे पास बचे 140 270 में से 170 गए 100 बचे और 270 में से 250 गए हमारे पास 20 बचे अब यहाँ पर हम इसको solve कर देंगे या तो हमारे पास 2 तरी के सब को गुणा करें और भाग भी दिद्वारा बरगमूल ग्यात करें या गुण खंड भी दिद्वारा में इसको अलग कर सकते हैं देखिए 270 को में लेक सकते हैं हम यह था संभव यह प्रयास करेंगी कोई बरग संख्या मारे पास का पूरी बन जाए देखिए इसको में लिख सकते हैं बरगमूल तीस गुणा नो पिचास गुणा तीन थोड़े सको भी हम तोड़ दें दस दस सो गुणा पांच गुणा चार यहीं इसको अम्मल कर देंगी इस इकुल टू देखिए एक तीस हमारे पास यह है इस और संख्या को हम गुणा करेंगे तो हमारे पास बना दस दियां तीस तो हम इसको लिख सकते हैं क्योंकि तीस बरगमूल तीस गुणा नौ भी पूर्ण बरग संख्या है पचास गुणा तीस गुणा दस गुणा पांच गुणा चार देखिए एक तीस यह है एक तीस यह है पूरी बरग संख्या है तो बरग से बाहर आ जाएगा नौ पूरी बरग संख्या है तीन तीन नौ चार पूर्ण बरग संख्या है तो बाहर आके हमारे पास दो बनेगा तो एबी हो गया हमारे पास अंदर बचा पचास गुणा दस गुणा पांच बराबर है तीस गुणा तीन गुणा दो पांच पांच पच्चीस और दो सुन्या बराबर है तीस गुणा तीन गुणा दो गुणा पांच पच्चीसों का बर्ग मूला मारे पास पच्चास बराबर है एक सुन्या एधर है एक सुन्या इधर है दो सुन्या पांच वै दस दस तीस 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 तयन नवबे नव हजार बर्ग सेंटी मीटर तो इस एक्सेसाइज के हम सबी प्रसन हैसे ही हल करेंगे झाल